एक नन्हा सादयास बेहतर है अधिर से एक नए पत का निर्माण करना है दीक्षा के सभी दर्शकों का स्वागत है दोस्तों यह बात तो आप जानते ही होंगे कि पानी हमारे जीवन के लिए कितना जरूरी है प्रित्वी पर मौझूद पानी को दूशित होने से बचाने के साथ हमें इसे सुरक्षित भी रखना होगा पानी को हम सुरक्षित कैसे रखें यह जानने के लिए आए देखते हैं कारिक्रम पानी के चौकीदार यह तरह देखे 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 वाह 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 यह तो पानी का जहाज है बेटे आए अच्छा बाबा बुवा हमें हवाई जहाज दिला रहे थे लेकिन हम पहले ले आये थे हमें यह उठ पसंद आया तो बुवा ने ले दिया यह तो बहुत सुन्दर बात है बेटे ऐसा है कि अब तो तुम लोगों के पास तीन तीन जहाज हो गए तीन कान कान से बाबा जी दो यह तो जहाज है एक हवाई जहाज दूसरा बाली का जहाज बेटे तीसरा यह रेगिस्तान का जहाज भी तो है बाबा रेगिस्तान किसे कहते है रेगिस्तान यह तो बात तुमने खुब पूची बेटे रेद देखी है नदी के किनारे बालू जो नदी के किनारे होती है उसी को रेत कहते हैं बिल्कुल बेटे वही रेत है तो जैसे अपना ये प्रदेश है ना उत्तर प्रदेश उसी तरह से बेटे राजस्थान वगारा कुछ ऐसे प्रदेश हैं कि जहां पर मिट्टी की जगे बालू ही बालू रेत ही रेत रहती है तो ऐसे छेत्र को रेगिस्तान कहते हैं बेटे समझे हैं हाँ बाबा समझ गए एक बात आपको बताएं हाँ बेटे बाबा एक दिन बुआ ने हम लोगों को बताया था कि राजस्थान में समान वगारा डोने के लिए ज़्यादा तर ऊटों का ही प्रियोग किया जाता है हाँ बेटा बाबा मैंने भी चित्र में देखा था कि औरते अपने सर पर मटका रख्का कुप दूर से पानी ला रही थी अच्छा बेटे बात तो तुम ठीक कहते हो बेटे राजस्थान और जितने भी रेगिस्तान है वहाँ पानी की बहुत कमी रहती है बेटे बड़ी बड़ी दूर तक चले जाओ तब कहीं किसी जगे पानी मिलता है बेटे बाबा लेकिन ये बात समझ में नहीं आए कि ओटा और रेगिस्तान का जहाँ ये बाद ठीक पोची बेटा तुमने बड़ी रेगिस्तान का जहाँ वाली बात ऐसे है कि तुमने जहाँ देखा है जिसे ये पानी का जहाँ है उसकी एक टंकी होती है टहिंक होता है उसमें इंधन भर दो और इंधन भर देने के बाद जब वो चलता है तो मीलों तक सिबेटे हमारा ये रेगिस्तानी जहाँ है आओ आओ भाईया आओ बैटो भाईया अरे नमस्ते नमस्ते अरे हमें पता चला कि सोनू और मोनू ये आए वे हैं सब लोग गाव सहर से तो हमने का चलो मिल आए और हाल चाल लिया है अब पुस्पा भी तिया भी आ गई साथ मे पाउचों को भेजने के लिए और क्या हाल चान है सहर में सब बढ़िया है और बेटा ऐसा है कि हाल चाल तो इनसे मालूम हो गए सब कुछल मंगल है लेकिन एक समस्या बेटा वहां है क्या पानी की बड़ी किल्लत है अरे दद्दा पानी तो हर जगे समस्या क्या गाउँ क् सहर में दिखकर प्रोजमर्रा के काम के लिए पानी कमी पड़ रही और अपने गाउं में दिखकर खेती में पानी कमी पड़ जाती है खेत सीच नहीं पाते सूखे रह जाते है पानी नहीं पहुंचा क्या नहीं आ रही है अरे नहीर तो आई थी लेकिन धनी राम जी का खेत इंदे नाहिए सबस्तो प्रभात यह तो पानी की बर्बाद दिये हम लोगों के या रहकर पानी बचत की जरुरत को समझ Japan वहाँ लोग नरों के विचे लाइन से बाटी लगा कर पानी कांजिजार करते हैं चाचा जी आप प्रधान जी से कहिए ना कि वो लोगों को समझाए कि कोई पानी फाल्तु बर्बार ना करें यह तुमने सही बात कई अभी तक हमने नहीं का लेकिन अपकी सम प्रधान जीस कहेंगे भाई कि यह आप सबको समझाए कि नहर कोई न काटे ताकि पानी सबको मिले खेती सब लोग करें और सबका खेत सिचे और सब लोग सही रहें फाव बाबा अपने जो खेत नीचे पर है ना हें हाँ बेर मीशी भाई कर दब तब तलाब भर जाएगा, और उसके बाद उसमें मचली पालन किया जा सकता है, अरी वाँ बेटे वाँ, क्या तरकीब बताई बेटा तुमने, इसमें तो वही बात आ गई, गरैति, आम के आम, और गुठिलियों के दाम, वाँ बेटे, तो बहुत अच्छी बात बताई है, भ को समझा में, पानी की बरबादी की स्वार्थ में, पानी कार देते हैं, नहर कार देते हैं, अब वो नहर का पानी, खंतियों में, और नालों में, नालियों में, जाकर के वो बेकार हो जाता है, बाबा, क्या इस पानी की बरबादी को रोका नहीं जा सकता है, इस पानी की ज जो कमी हमारे यहां है उसके कई कारण है वो ये के हमारे यहां अधा धुंद पेड़ों की कटान जो बेटे हो रही है ना इन पेड़ों की कटान की वजे से हमारे यहां पानी की कमी हो जाती है पेड़ों के कटान से पानी की कमी कैसे हो जाती है वो ऐसे बेटे जैसे देखो प बादार के और تمाम अन्य पेड़ होते हैं ना उनकी जड़े बड़ी दूर तक आपस में फैली होती हैं और वो वहां की जो मित्ती हैं उसको अपने में जकडे रखती हैं और जो बरप जमती है पहाडों पर उसको वो अपने उपर रोके रखती हैं तो उसका नतीजा ये होता है कि बरब जल्दी नहीं पिघलती और धीरे धीरे पिघलकर और पानी की शकल में बदलकर और नदियों के सहारे मैदानी इलाकों में पहुँचकर वहाँ पानी की उपलब्धता को बनायती है हाँ बाबा पानी के शुरूत का क्या मतलब है शुरूत शुरूत बेटे वो कहलाता है कि जहां से हमको पानी मिलता है जैसे जमीन के उपर तालाबों से नदियों से और जमीन के नीचे कुए से हैंड पंप से यही पानी के शुरूत कहलाते हैं समझे हाँ बाबा समझ के पानी वज़े से हमारी जो मैदानी इलाकों के पेड़ हैं यहां भी तो पेड़ों की परतों पे जड़ों की परतों पर पानी वो संजोए रखती है जड़े और लेकिन जब जंगल कटे जा रहे हैं तो क्या होगा वो पानी दीने धीरे-धीरे सूखता जा रहा है और नीचे बैठ नतीजा क्या हो रहा है पानी कमी पानी की कमी तुम लोग सुनते होगे बेटे कि कुवा सूख गया यहां पंप हमने लगवाया था और अब उसमें पानी ही नहीं आ रहा है नहर के किनारे-किनारे और फेट के किनारे चौगज़ा अपनी तरफ हां पूरे पेड़ लगवा अब गाउं में हम लोगों ने इस बात की जो है त्यारी कर ली तो पेड़ हमारे लिए जीवन है भाईया अगर पेड़ नहीं है तो फिर पानी धीरे-धीरे क्या होगा कि बिलकुन समाथ हो जाएगा हम जहां बैठे हैं यह भी रेगिस्तान हो जाएगा तो बेटे ऐसा करो कि अब आप लोग पानी के चौकीदार बखों हमें एक सिपाही की तरह पानी की चौकीदारी करनी पड़ेगी हाँ वेटे वीक्षदेशा वीक्षदेशा वीक्षदेशा